दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से। आई चलते हैं Bihar की ताज़ा खबरों की ओर, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करो सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आपको Bihar की ताज़ा खबर रोजाना मिलती रहे। पहली बड़ी खबर, नीतीश कुमार को मिला तमिलनाडु के मुख्यमंत्री का पत्र, प्रवासियों के मुद्दे पर सहयोग के लिए Bihar सरकार ने भी जताया आभार। नीतीश कुमार की सरकार ने तमिलनाडु में प्रवासियों पर हिंसा की अफवाह मामले में सहयोग को लेकर तमिलनाडु सरकार का आभार व्यक्त किया है। तमिलनाडु के सार्वजनिक विभाग के सचिव डी जगन्नाथन ने इस बात की जानकारी दी और कहा कि नीतीश कुमार के नेतृत्व वाली Bihar सरकार ने प्रवासी मुद्दे में उनके सहयोग के लिए हमें धन्यवाद दिया है। राज्य में लालू यादव से सीबीआई पूछताछ को लेकर बवाल पर भाजपा का सवाल, कहा कि भ्रष्टाचार के आरोपों की जांच क्यों न की जाए। Bihar के पूर्व मुख्यमंत्री लालू प्रसाद यादव से सीबीआई की पूछताछ को लेकर भारतीय जनता पार्टी ने जदयू और राजद पर निशाना साधा। बीजेपी ने सवाल करते हुए कहा कि अगर भ्रष्टाचार के आरोप है तो उनकी जांच क्यों नहीं करनी चाहिए। वरिष्ठ भाजपा नेता रविशंकर प्रसाद ने कहा कि साल 2017 में नीतीश कुमार ने लालू यादव के साथ इस वजह से छोड़ दिया था क्योंकि उन्हें इन घोटालों से जुड़े सवालों का जवाब नहीं मिल रहा था। बीजेपी ने सवाल किया कि क्या भ्रष्टाचार के गंभीर आरोपों का जवाब दिया जाना चाहिए या नहीं। रविशंकर प्रसाद ने नई दिल्ली स्थित भाजपा मुख्यालय में आयोजित संवाददाता सम्मेलन को संबोधित करते हुए बातें कही। अलकर नौकरी के बदले जमीन मामले में पटना में राबड़ी देवी से पूछताछ के बाद सीबीआई की टीम दिल्ली में लालू यादव से पूछताछ कर रही है। सिंगापुर से किडनी ट्रांसप्लांट के बाद लौटे राजद सुप्रीमो लालू यादव दिल्ली में बड़ी बेटी मीसा भारती की आवास पर हैं। इस बीच उनकी दूसरे नंबर की बेटी रोहिणी आचार्य ने सोशल मीडिया पर अपनी नाराजगी जाहिर की और कहा कि पापा को कुछ हुआ तो छोड़ूंगी नहीं। रोहिणी आचार्य ने ट्वीट कर कहा कि पापा को लगातार परेशान किया जा रहा, अगर उन्हें कुछ हुआ तो मैं किसी को छोड़ूंगी नहीं। पापा को तंग किया जा रहा है यह ठीक बात नहीं है और यह सब याद रखा जाएगा। अलकर सुशील मोदी ने कहा कि Bihar में गठबंधन की सरकार के बाद जातीय और सांप्रदायिक संघर्ष की घटनाएं बढ़ गई है। राज्यसभा सदस्य सुशील कुमार मोदी ने Bihar में जातीय और सांप्रदायिक तनाव की बढ़ती घटनाओं पर चिंता व्यक्त की है। छपरा में राजद समर्थकों के द्वारा एक युवक की निर्मम पिटाई कर हत्या के बाद मुख्य अभियुक्त की गिरफ्तारी नहीं की गई। पूरे इलाके में भारी तनाव है। हत्या के बाद आक्रोश में क्रुद्ध भीड़ के द्वारा की गई घटनाओं की आड़ में निरपराध लोगों को परेशान किया जा रहा। अपराधियों को पकड़ने के बजाय आम नागरिकों को गिरफ्तार किया जा रहा। इसी प्रकार गोपालगंज में क्रिकेट के दौरान एक युवक की हत्या के बाद इलाके में काफी तनाव है। अलकर मुजफ्फरपुर के आसमान से बरस रही है भूसे की काली राख, लोगों की सेहत हो रही है स्याह। बेला औद्योगिक क्षेत्र से सटे इलाके में हर दिन काले की वर्षा हो रही है। इससे इलाके के घर परिवार बीमार हो रहे हैं। औद्योगिक क्षेत्र स्थित राइस मिल से निकल रही भूसे की राख से बेला Bihar और बेला गांव के लोगों की परेशानियां बढ़ रही है। इंसानों के साथ साथ पेड़ पौधे, खेत खलिहान, हवा पानी समेत सभी जगहों पर काली राख की मोटी परत जमी नजर आती है। यह राख न सिर्फ इन इलाकों में रहने वाले की सेहत खराब कर रही है, बल्कि उनके घरों की भी सूरत बिगाड़ रही है। इस समस्या से दो चार नहीं पाँच सौ से अधिक घर परिवार प्रभावित हैं और इससे लोगों में आक्रोश है।
अगले समस्तीपुर के लोगों के लिए खुशखबरी, पचास सालों का इंतज़ार होगा खत्म। समस्तीपुर रेल मंडल के मिथिलांचल के ड्रीम प्रोजेक्ट करीब पाँच दशक से लंबित पड़ा हुआ था। अब इसके चालू होने का रास्ता साफ़ हो गया है। हसनपुर से विधान के बीच ट्रेन सेवा शुरू करने के लिए रेल ट्रैक बिछाने का कार्य पूरा कर लिया गया है और अब मार्च के दूसरे सप्ताह से इसका निरीक्षण हो सकता है। हसनपुर सकरी रेल परियोजना कुशेश्वर पक्षी बिहार के कारण करीब डेढ़ दशक से बंद पड़ा था। चालू वित्तीय वर्ष में इस प्रोजेक्ट के लिए पचहत्तर करोड़ का फंड मिलने के बाद इस योजना पर युद्ध स्तर पर कार्य शुरू करने को लेकर मंडल स्तर पर प्लानिंग हो गई है। वहीं पक्षी बिहार के कारण हर नगर से कुशेश्वर स्थान के बीच कार्य शुरू करने को लेकर रेलवे अधिकारी और वन एवं पर्यावरण मंत्रालय के अधिकारियों के बीच हाई लेवल बैठक होने वाली है। अब तमिलनाडु में मजदूरों पर नहीं होगा हमला, एक्शन में स्टालिन सरकार अतिथि श्रमिकों की होगी गिनती। आपको बता दें कि राज्य में हिंदी में हेल्पलाइन नंबर भी जारी किया जाएगा। हाल के दिनों में तमिलनाडु और बिहारी मजदूर सुर्खियों में हैं। तमिलनाडु और बिहार दोनों राज्यों में तमिलनाडु में बिहारी मजदूरों के साथ कथित मारपीट का मामला छाया हुआ है। इस बीच खबर है कि तमिलनाडु सरकार ने अतिथि श्रमिकों को आश्वस्त करने के प्रयासों को आगे बढ़ाते हुए जिलों में हेडक्वार्टर शुरू करने का फैसला किया है। इसके साथ ही राज्य में श्रमिकों के लिए हिंदी भाषी अधिकारियों के द्वारा संचालित हेल्पलाइन स्थापित करने का निर्णय किया गया। राज्य के शिक्षा मंत्री डॉक्टर चंद्रशेखर ने एक बार फिर से रामचरित मानस पर सवाल खड़े किए। बजट सत्र के दौरान विधानसभा के बाहर कहा कि मैं अपने पुराने बयान पर कायम हूँ, रामचरित मानस में थोड़ा कचरा है जिसे साफ़ करने की आवश्यकता है। रामचरित मानस की एक और चौपाई पर सवाल खड़े किए। इसके पहले भी डॉक्टर चंद्रशेखर ने मनुस्मृति और रामचरित मानस को समाज में नफरत फैलाने वाला ग्रंथ बताया था। हालाँकि जेडीयू ने इस पर सवाल उठाया और कहा कि शिक्षा मंत्री सिर्फ़ पब्लिसिटी के लिए ऐसा करते हैं और बोलते हैं। राज्य में लालू परिवार में खुशियों के बीच आया समन, दिल्ली के राउज एवेन्यू कोर्ट ने जारी किया समन। लालू प्रसाद सफलतापूर्वक किडनी ट्रांसप्लांट करवाकर भारत लौट चुके हैं। वो पहले से काफ़ी स्वस्थ हैं। दिल्ली के राउज एवेन्यू कोर्ट ने लालू परिवार पर 15 मार्च के लिए समन जारी कर दिया। इस समन से कहीं ना कहीं गठबंधन को भी फ़र्क पड़ेगा। लालू प्रसाद यादव और मीसा भारती समेत 16 लोगों को कोर्ट के द्वारा मिले समन की गूंज अब बिहार विधानमंडल में चल रहे बजट सत्र में भी सुनने को मिल सकता है। राज्य के पूर्व कृषि मंत्री सुधाकर सिंह की चेतावनी, प्राइवेट मेंबर बिल पर बहस नहीं तो पटना के गांधी मैदान में ट्रैक्टर रैली करेंगे किसान। बिहार सरकार ने अपना बजट बिहार विधानसभा में पेश किया है। सदन के पटल पर वित्त मंत्री विजय कुमार चौधरी ने इसे रखा। बिहार सरकार के पूर्व कृषि मंत्री और आरजेडी के विधायक सुधाकर सिंह ने बजट में किसानों और खेती आदि के लिए जो व्यवस्था की गई है उस पर सरकार की आलोचना की। राज्य में सरकार को समर्थन दे रही माले का बजट पर सवाल। माले ने कहा कि गठबंधन के घोषणा पत्र के संकल्पों का होना चाहिए था बजट में समावेश। बिहार सरकार की ओर से पेश किए गए बजट में 2020 के विधानसभा चुनाव के समय गठबंधन के घोषणा पत्र में जनता से किए गए वादों एवं संकल्पों को समावेशित करना चाहिए था। सरकार के समक्ष अब भी कई चुनौतियाँ हैं, उसे किसी भी प्रकार की खुशफहमी से बचना चाहिए ताकि भाजपा जैसी फांसीवादी ताकतों को कोई मौका न मिल सके। ये बातें भाकपा माले के राज्य सचिव कुणाल ने कही।
राज्य के दरभंगा ज़िले में आंगनबाड़ी सेविका एवं सहायिका ने जेल भरो आंदोलन की शुरुआत की। Bihar राज्य आंगनबाड़ी संयुक्त संघर्ष समिति दरभंगा के बैनर तले जिलाध्यक्ष कुमारी श्वेता सुमन की अध्यक्षता में दरभंगा जिला में कार्य करने वाली सभी उन्नीस परियोजनाओं की सेविका एवं सहायिकाओं ने अपनी बीस सूत्री मांगों के समर्थन में समाहरणालय के समक्ष एक दिवसीय धरना का ऐलान किया। इनकी प्रमुख मांगों में सभी आंगनबाड़ी सेविका एवं सहायिका को सरकारी कर्मी का दर्जा देने, पचास फ़ीसद सेविका एवं सहायिकाओं को पदोन्नति देने, गोवा, तेलंगाना, केरल की तरह Bihar में भी सेविका और सहायिका को सभी सुविधा मुहैया कराने की मांग शामिल है। राज्य की पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी ने कहा कि Bihar में मोदी जी को लालू से डर है, इसलिए वो हमें बांधना चाहते हैं, तीस सालों से परेशान कर रहे। लैंड फॉर जॉब स्कैम में लालू प्रसाद यादव और उनके परिवार की मुश्किलें कम होने का नाम नहीं ले रही है। दिल्ली की राउज एवेन्यू कोर्ट ने लालू यादव पूर्व सीएम और उनकी पत्नी राबड़ी देवी, बड़ी बेटी और राज्यसभा सांसद मीसा भारती समेत चौदह के खिलाफ समन जारी किया है। इस मामले पर राबड़ी देवी ने पीएम मोदी पर निशाना साधा और कहा कि प्रधानमंत्री मोदी सभी को भगाने में मदद कर रहे हैं। नीरव मोदी उनमें से एक है। पीएम मोदी को Bihar में लालू जी से डर है, इसलिए वो हमें बांधना चाहते हैं। हम ना बंधने वाले हैं, ना भागने वाले हैं। तीस साल से हमें परेशान किया जा रहा हम झेल ही रहे और आगे भी झेल लेंगे। अगली तेजस्वी यादव ने कहा कि सुधाकर सिंह पर जल्द होगी कार्रवाई, लालू प्रसाद यादव लेंगे फैसला। वो बीजेपी आरएसएस के लिए कर रहे काम। पूर्व मंत्री सुधाकर सिंह को लेकर डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव ने बड़ा बयान दिया है। तेजस्वी यादव ने कहा कि सुधाकर सिंह के खिलाफ कार्रवाई होगी, इस पर लालू यादव जल्द फैसला लेंगे। ये भी कहा कि पार्टी से निर्देश मिलने के बावजूद सुधाकर सिंह बार बार बयान दे रहे, नीतीश कुमार को लेकर बोल रहे, यह साफ़ है कि वह किसी और से गाइडेड है और उसी एजेंडे पर बोल रहे। राज में चिराग पासवान ने पटना में किया बड़ा ऐलान, कहा कि हमारी सरकार आने पर सस्ती मिलेगी बिजली। यह भी कहा कि Bihar के बजट पर रहेगी हमारी नज़र। लोक जनशक्ति पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष एवं जमुई सांसद अभी से चुनावी मोड में आ गए और पटना में प्रेस कॉन्फ्रेंस में बिजली के मुद्दे पर फिर से राज्य सरकार के खिलाफ अपने गुस्से का इजहार किया। साथ ही Bihar की जनता के लिए अपनी तरफ़ से बड़ा ऐलान कर दिया। चिराग पासवान ने कहा कि राज्य में Bihar फर्स्ट, बिहारी फर्स्ट की सरकार बनी तो यहाँ की जनता को सस्ती बिजली मिलेगी, महँगी बिजली से उन्हें छुटकारा मिलेगा। साथ ही गरीब तबके के लोगों को एक तय यूनिट तक बिजली पूरी तरह से फ्री मिलेगी। इस बात को चिराग पासवान ने दूसरी बार सबके सामने रखा है। राज्य में मई तक जातीय जनगणना, दस लाख रोज़गार, बजट में नीतीश के बड़े बड़े वादे। जातीय जनगणना पर विजय कुमार चौधरी ने कहा कि Bihar सरकार जातीय जनगणना करा रही है, जो कि इसी साल मई महीने में पूरी हो जाएगी। साथ ही राज्य के वित्त मंत्री ने सदन में भाषण के दौरान कहा कि मोदी सरकार हमारी सरकार की योजनाओं को कॉपी करके नकल करती है। गिनाते हुए कहा कि हर घर बिजली योजना हमने 2016 में शुरू की, मोदी सरकार ने 2017 में शुरू की और फिर हमने जल जीवन हरियाली योजना 2019 में शुरू की और मोदी सरकार ने यहाँ भी नकल की और हमारी देखा देखी योजना देश भर में लागू कर दिया।
राज्य में नई राजनीतिक यात्रा पर है उपेंद्र कुशवाहा, निशाने पर है नीतीश कुमार। Bihar में यात्राओं का दौर चल रहा, प्रशांत किशोर की जन सुराज पदयात्रा, नीतीश कुमार की समाधान यात्रा और जीतन राम मांझी की गरीब संपर्क यात्रा के बाद उपेंद्र कुशवाहा एक नई राजनीतिक यात्रा पर निकले हैं। अपनी नई पार्टी राष्ट्रीय लोक जनता दल बनाने के बाद उपेंद्र कुशवाहा विरासत बचाओ नमन यात्रा पर निकल रहे। आरएलजेडी के राष्ट्रीय अध्यक्ष उपेंद्र कुशवाहा भी नीतीश कुमार और पीके की तरह अपनी यात्रा की शुरुआत महात्मा गांधी की कर्मभूमि चंपारण से कर रहे।